दोस्तों, आज हम रिव्यू करेंगे 1988 में रिलीज़ हुई एक एक्शन पॉलिटिकल ड्रामा मूवी का, जिसका नाम है kanwarlal. और इस मूवी की लीडिंग कास्ट में मौजूद हैं jeetendra, raj babbar, Sujata Mehta, amjad khan, ओम शिवपुरी, टीकू टलसानिया, विजू खोटे और तेज सप्रू। इसके अलावा इस फिल्म की कहानी लिखी है राजीव ने और फिल्म का स्क्रीन प्ले लिखा है एस एस रविचंद्रा ने और डायलॉग्स लिखे हैं जलीस शेरवानी ने और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है एस एस रविचंद्रा ने और इस फिल्म के प्रोड्यूसर हैं जी हनुमंता राव। अब बात करें इस फिल्म की कहानी के बारे में तो इस कहानी की शुरुआत होती है सूरज प्रकाश यानी raj babbar से, जो हिंदुस्तान की लोक कल्याण पार्टी का नया पॉलिटिशियन है। और सूरज प्रकाश गरीब आवाम से वादा करता है कि अगर वो इलेक्शन जीत गया तो वो शहर से गरीबी मिटा देगा, मगर उसकी सच्चाई तब सामने आती है जब वो मिनिस्टर बनने के लिए अपनी प्रेमिका संध्या यानी सुजाता मेहता की इज्जत का सौदा हाई कमांड के ऑब्जर्वर के साथ करता है। मगर संध्या इस बात से इनकार कर देती है और सूरज प्रकाश को छोड़ देती है। फिर कहानी अपना असर रोक लेती है जब सूरज प्रकाश गरीब आवाम को बेवकूफ़ बनाकर इलेक्शन जीत जाता है और एमएलए बन जाता है। और फिर कहानी में एंट्री होती है शहर के सबसे बड़े आदमी kanwarlal यानी jeetendra की, जो वैसे तो बिजनेस की आड़ में स्मगलिंग जैसे धंधे करता है, मगर असलियत में वो गरीबों का देवता है और वो गरीबों की मदद करता है। इसके बाद kanwarlal सूरज प्रकाश को खरीदने की कोशिश करता है, मगर सूरज प्रकाश यहाँ भी अपने शैतानी दिमाग से पॉलिटिक्स खेलता है और kanwarlal के ही खिलाफ हो जाता है। और फिर यहाँ से शुरू होती है इन दोनों के बीच की टकरार। अब इसके आगे फिल्म की कहानी काफ़ी दिलचस्प हो जाती है, जहाँ संध्या की भी री एंट्री होती है और कहानी से और भी बहुत से पहलू जुड़ते हैं जिन्हें जानने के लिए आप लोग ये फिल्म देख सकते हैं। अब बात करें इस फिल्म की डायरेक्शन के बारे में तो kanwarlal एक इम्प्रेसिव डायरेक्शन के साथ बनी फिल्म है, जहां डायरेक्टर एस एस रविचंद्रा अपनी काबिलियत का एक शानदार नमूना हमें इस फिल्म के जरिए दिखाते नजर आए हैं। और डायरेक्शन के हवाले से इस फिल्म को बिल्कुल परफेक्ट कहना भी गलत नहीं होगा। इसके अलावा फिल्म की स्क्रीन प्ले राइटिंग भी काफ़ी मजबूत है, जो फिल्म को कहीं भी लूज नहीं पड़ने देती। फिल्म का फर्स्ट हाफ बेहद खूबसूरती के साथ लिखा गया है, जहां पॉलिटिकल ड्रामा के साथ साथ kanwarlal के पावरफुल सीन्स भी अपने आप में आइकॉनिक हैं। और फिल्म का सेकंड हाफ भी काफ़ी फास्ट पेस्ड है, जो हमें टोटली इंप्रेस कर जाता है और ऑडियंस को एंड तक कहानी से जोड़े रखता है। इसके अलावा फिल्म की डायलॉग्स राइटिंग भी एक अलग लेवल पे स्टैंड करती है, जहां एक प्रॉपर गैंगस्टर्स कन्वर्जेशन, दमदार पंच लाइनर्स और इंस्पिरेशनल डायलॉग्स आपको सुनने को मिलते हैं। और बात करें एक्शन सीक्वेंसेस की तो फिल्म के एक्शन सीक्वेंसेस भी काफ़ी ज़बरदस्त हैं, जिन्हें काफ़ी अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया है।
इसके अलावा फिल्म का बैकग्राउंड म्यूजिक और गाने भी ठीक ठाक हैं। अब बात करें एक्टिंग परफॉर्मेंसेस की तो jeetendra की ये परफॉर्मेंस उनके कैरियर की one of the best performance है, जिसमें उन्होंने अपनी काबिलियत के दम पे अपने किरदार को बेहद इम्पैक्टफुल बनाया और आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दी। इसके अलावा raj babbar भी एक शातिर दिमाग पॉलिटिशियन के रोल में काफ़ी आइकॉनिक लगे और उनकी परफॉर्मेंस भी टॉप नॉच रही। और बात करें amjad khan की तो उन्होंने भी काबिल तारीफ़ काम किया और उन पे ये रोल काफ़ी सूट भी कर रहा था। इसके अलावा सुजाता मेहता की बात करें तो वो काफ़ी मासूम और खूबसूरत नज़र आईं और उन्होंने भी अच्छा काम किया है। और फिल्म की बाकी कास्ट ने भी अपने अपने रोल्स में ठीक ठाक काम किया है। ओवरऑल देखा जाए तो kanwarlal एक हाईली एंटरटेनिंग मूवी है, जिसे एक वेल स्क्रिप्टेड और वेल डायरेक्टेड मूवी कहना भी गलत नहीं होगा। और ये मूवी jeetendra के कैरियर की one of the best movie भी है, जो एक अच्छी रिपीट वैल्यू भी रखती है। तो दोस्तों, kanwarlal मूवी मैं आप सबको हाईली रेकमेंड करूंगा। आप सब भी इस आइकॉनिक मूवी को ज़रूर देखिएगा। और अगर आप jeetendra को पसंद करते हैं तो ये मूवी आपको बेहद पसंद आएगी।